तुम कभी सम्राट थे ही नहीं धनानंद। तुमने न केवल राजा के धर्म को, अपितु अपनी जाति, अपने वर्ण को भी लज्जित किया है। तुम्हारे पास एक अवसर था कि अपनी जाति, अपने वर्ण के लिए, नापित समाज के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बन जाते। तुम बनकर रह गए हो केवल एक कलंक का काला टीका।
ये सोच हमारे खेमे के सबसे कम उम्र के और तजुर्बेकार फिलिप की है, जो अमात्या से तो उम्र में कई छोटा है। बताइए, कबूल है आपको मेरी अगवानी? क्योंकि जैसा तय हुआ था, जिसकी चाल बेहतर होगी जंग में वही आगे रहेगा, उसी का हुक्म चलेगा।
अब धनानंद के विरोधी जानेंगे मेरा वास्तविक बल। मेरे पास वो है जिसकी कभी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। अग्निमुख, आओ अग्निमुख, पिपलीवान के पूर्व सेना प्रमुख, पिपलीवान के क्षत्रियों, तुम सबको स्मरण है ना, मैंने तुम सबको जीवन दान में दिया था और बदले में एक कार्य सौंपा था कि तुम सब मेरे लिए इस सोने की खान से स्वर्ण मुद्राएं बनाओगे और मेरा कोष स्वर्ण से लबालब रखोगे। इसीलिए तुम सब यहां इस हिरण्य गर्भ में, इस सोने के कुंड में मेरे लिए कार्य करते हो। मगध से दूर, बहुत दूर, मेरे इस स्वर्ण लंका से धनानंद के कोष को भरते हो। अब मैं तुम्हें एक महत्वपूर्ण बात बताने आया कि आज से तुम सब बिना रुके, बिना थके प्रत्येक पहर कार्य करते रहोगे।
जिस प्रकार समय अपनी गति नहीं रोकता, उसी प्रकार तुम सब भी अपने कर्म को नहीं रोकोगे। प्रत्येक व्यक्ति बिना विश्राम के कार्य करेगा जब तक मैं आदेश ना दूं।
क्षमा सम्राट, ये सब लोग पहले ही अपनी क्षमता से अधिक परिश्रम कर रहे हैं। भोजन और विश्राम के प्रहर तक पूरा नहीं मिलता। यदि इनसे ये समय भी ले लिया तो अनर्थ हो जाएगा। उस व्यक्ति को देख रहे हैं सम्राट, उसे 3 दिनों से तीव्र ज्वर है, फिर भी वो कार्य कर रहा है बिना किसी औषधि, बिना किसी उपचार के।
अच्छा, तो फिर ये अपने पांव पर कैसे खड़ा है, जल कैसे पी रहा है? अर्थात इसमें बल शेष है, और ये बल केवल मेरा कोष भरने के उपयोग में आएगा।
किंतु सम्राट।
सम्राट के आदेश के बाद किंतु परंतु व्यक्ति को उसके अंत की ओर ले आता है अग्निमुख। सुन लो सबके सब, तुम सबकी प्रत्येक श्वास मेरी ऋणी है, और वो ऋण तुम मेरा कोष भरकर चुकाओगे। क्या कहते हैं अग्निमुख? हाँ, कि क्षत्रिय बिना ऋण चुकाए मृत्यु को प्राप्त नहीं होता। तो मेरे स्वर्ण कोष को भरो और चुकाओ अपना ऋण, निभाओ अपना क्षत्रिय धर्म।